आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
False statement among the given is, पूछा गया है इन चारों में से फॉल्स स्टेटमेंट कौन सा है। पहला है habitat include both biotic and abiotic factors. तो पहला ही ऑप्शन जो है कि habitat include biotic and abiotic. Biotic factors आते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म से, यानी कि जो प्लांट है और, अम, प्लांट है, एनिमल्स है, वो सारे आते हैं बायोटिक में। ए बायोटिक में क्या आता है, तो अबायोटिक ऑर्गेनिज्म, अ, अबायोटिक ये सारे फैक्टर हैं जो कि नॉन लिविंग है, जैसे मिनरल, टेम्परेचर, सैलिनिटी और जो बाकी सब है, सैलिनिटी, विंड और ऐसे सारे, अ, ऐसे सारे सब्सटेंस जो कि हेल्प करता है बायोटिक को या फिर बायोटा को जिंदा रखने के लिए, लेकिन वो सारे अबायोटिक कंपोनेंट्स हैं, यानी नॉन लिविंग कंपोनेंट्स हैं। तो ये दोनों ही मिला के क्या करते हैं, हैबिटेट फॉर्म करते हैं। तो हैबिटेट का अगर बात करें तो ये एक ऐसा स्पेस है या फिर प्लेस है जहाँ पे क्या होता है कि लिविंग के साथ साथ नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम्स भी पाए जाते हैं, क्योंकि ये ऐसा स्पेस फॉर्म करते हैं जहाँ इनको फूड के साथ साथ लिविंग भी प्रोवाइड होता है और इसी वजह से इनको बायोटिक और एबायोटिक का मिक्सचर कहा जाता है हैबिटेट को, क्योंकि अगर एक ऑर्गेनिज्म है तो उसको ज़रूर अपने फूड के लिए और अपने रहने के लिए सुइटेबल टेम्परेचर, विंड, सैलिनिटी सब चाहिए होता है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है ecology at organismic level is essentially physiology ecology. तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि ऑर्गेनिज्मिक लेवल, लेवल मतलब कि ऐसा लेवल जहाँ पे सर्वाइवल है, सर्वाइबिलिटी भी है और उसके साथ साथ रिप्रोडक्शन भी हो रहा है, यानी रिप्रोडक्टिव फिटनेस भी बहुत ज़रूरी है। तो ये इन दोनों को मिला के जो प्रोड्यूस होता है उसको क्या बोलते हैं, फिजियोलॉजी इकोलॉजी। क्योंकि ये फिजियोलॉजी इकोलॉजी जो है ये सिर्फ और सिर्फ सर्वाइबिलिटी पे डिपेंड नहीं करता है, ये रिप्रोडक्शन फिटनेस पे भी डिपेंड करता है, क्योंकि अगर कोई सर्वाइव कर रहा है लेकिन उसका आगे का प्रोजेनी जो है वो नहीं बन रहा है तो उसका सर्वाइबिलिटी जो है वो एकदम बेकार है। इसी वजह से जो सर्वाइवल, सर्वाइव करते हुए रिप्रोडक्शन भी देता है और प्रोजेनी प्रोड्यूस करता है, वही सब जो है एक्चुअल फिटनेस कहलाता है। इसी वजह से सेकंड ऑप्शन भी हमारा बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है abiotic and biotic component interact constantly with each other, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है क्योंकि अबायोटिक के साथ साथ बायोटिक कंपोनेंट इंटरैक्ट तो ज़रूर करता है लेकिन कॉन्स्टेंटली नहीं करता है। कुछ ऐसे सिस्टम है जैसे हम लोग रिप्रोडक्शन का बात करते हैं तो इसमें जो है अबायोटिक फैक्टर का ज़रूरत नहीं होता है, इसमें सिर्फ बायोटिक फैक्टर होने से भी चल जाता है, इसीलिए कॉन्स्टेंटली हम लोग यहाँ पे नहीं यूज़ कर सकते हैं और इसी वजह से ये स्टेटमेंट जो है ये फॉल्स हो जाता है। नेक्स्ट है osmotic protein include albumin in the blood vessel, तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि ऑस्मोटिक प्रोटीन्स जो है ये क्या करते हैं, ये सॉल्ट बैलेंस यानी सोडियम बैलेंस जो है इसको बरकरार रखते हैं कहाँ पे? तो ब्लड एल्बुमिन में। और इसी वजह से जो प्रोटीन लेवल है हमारे ब्लड का वो बरकरार रहता है या फिर स्टेबल कह सकते हैं। तो लास्ट वाला ऑप्शन भी इसीलिए हमारा करेक्ट हो जाता है। तो हमारा इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो है वो हो जाएगा थर्ड स्टेटमेंट और उसको हम लोग टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।